Hello my dear students, I'm Karamjeet. I welcome you all on my YouTube channel Educator Karamjeet. Educator Karamjeet channel के ऊपर आप सभी का स्वागत है। कुछ दिनों से वीडियोस थोड़ी लेट आ रही हैं, फिक्स टाइम नहीं है, आ, कुछ रीज़न की वजह से ये वीडियोस थोड़ा लेट आ रही हैं, बट कोई बात नहीं, अब से ये वीडियोस जो हैं वो प्रॉपर टाइम पे आएंगी। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। आज के सेशन में हम use of the DEFINITE ARTICLE के बारे में लर्न करेंगे। तो DEFINITE ARTICLE क्या होता है? As you know, the previous session में हमने सीखा था article A N. A N में और वन में डिफरेंस के बारे में हमने लर्न किया था। आज के इस सेशन में हम यूज ऑफ the के बारे में लर्न करेंगे। तो बेसिकली ये जो सेशन है बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो चलिए फिर सेशन की शुरुआत करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। Let's start the session. Rule for correct use of DEFINITE ARTICLE the. तो रूल्स हैं कुछ, इसको हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से रूल्स हैं आर्टिकल the को किस तरह से हम, अ, और अच्छे तरीके से इसको लर्न कर सकते हैं। Let's start the session. While speaking of a particular person or thing or one already referred to the preceded, किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के बारे में जब हम बात करते हैं, मान लो कोई ऐसी चीज़ आपको मिली है या आपने कोई कभी देखी नहीं है लेकिन आपने उसको पहली बार देखा है, तो प्रीसीडेड, प्रीसीडेड, प्रीसीडेड मतलब पहले, प्री, प्री का मतलब क्या होता है? पहले। तो प्रीसीडेड इस तरह से जो चीज़ आपको पहले नहीं आपने देखी लेकिन बाद में आपको उसका पता चला। तो जैसे देखिए, ही फाउंड अ पर्स, उसे एक पर्स मिला। The purse contained a golden chain, उसे एक पर्स मिला जिसमें the purse contained a golden chain and the chain is very precious. The chain is very precious मतलब उस पर्स के अंदर एक चेन मिली जो कि गोल्ड की थी, ठीक है, और वो बहुत ज्यादा कीमती थी। तो इस तरह से वो जो चीज एक स्पेशलाइज्ड है, मान लो आपको, आप रास्ते पर चल रहे हैं, रास्ते पर चलते चलते आपको एक मोबाइल का सिम मिलता है, तो क्या कहेंगे? When I was walking on the road या अलोंग the road, ठीक है, I founded a SIM, the SIM was damaged. मैं रास्ते पर चल रहा था, मुझे, अ, एक सिम मिली और वह सिम डैमेज्ड थी, मतलब that SIM या the SIM was damaged, मतलब किसी भी तरीके से उसको एक स्पेशलाइज्ड कर देते हैं, डिफाइन करते हैं। तो उस केस में हम क्या कहते हैं, आर्टिकल the use होता है, ठीक है। आगे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिसमें आर्टिकल the का यूजेस कैसे होगा वो आपको समझ में आएगा।
When a singular noun is mean to represent or whole category or class, मतलब एक पूरी कैटेगराइज चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए उस केस में भी हम द लगाते हैं। जैसे द बनियन, बनियन बोहड़, बोहड़ का पेड़ होता है, is a kind, kind of big tree. तो बनियन का पेड़ जो होता है इसको uh, क्या कहते हैं, बरगद, बरगद पंजाबी में बोहड़ बोलते हैं, बोड़, बोड़ बोलते हैं, और I think Hindi में बरगद का पेड़ बोलते हैं। The banyan is a kind of big tree, पता ही है, सालों साल तक रहता है, है ना। एनिमल uh, को ले लो चाहे, जैसे the dog, the dog is a faithful animal. अब देखो ए यहाँ पर एक, एक डॉग की बात नहीं हो रही है, वो डॉग की इंटायर कम्युनिटी की बात कर रहा है। तो वो क्या कह रहा है, होल कैटेगरी। यहाँ पर एक कैटेगरी है डॉग की, मतलब एक तरह से डॉग की जो कम्युनिटी है, कह तो नहीं सकते, मतलब एक तरह से यूँ कह लो कि एक एनिमल की कैटेगरी है। तो अगर कहते हैं कि डॉग एक वफादार है, तो जितने भी डॉग्स हैं वो सभी वफादार होते हैं। यस एग्जैक्टली, ये उनको एक कुदरत का, फॉर्च्यून का एक आशीर्वाद कह लो या उनकी एक क्वालिटी कह लो, तो बेसिकली वो होते हैं, राइट। तो इस तरह से जब किसी एक पर्टिकुलर, चलो अगर आपकी, जैसे आप कास्ट यूज करते हैं, चलो कास्ट यूज करते हैं हम, जैसे the Dogras, the Dogras, Dogras is the Dogra, Dogra कह लो, डोगराज मत करो, the Dogra is a fighter caste. मुझे वैसे कास्ट की बात तो नहीं करनी चाहिए, बट मुझे, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं to, to give you proper example. The Dogra, अब डोगरा क्या है, पूरी कम्युनिटी की बात कर रहे हैं वो, ओके। तो इस तरह से पूरी कम्युनिटी की बात कर रहे हैं, तो वो कैटेगराइज हो जाता है एक तरह से, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट हम करते हैं। The is used before superlative degree, very very important, ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए डिग्री तीन तरह से होती हैं, let me show you, positive, comparative and superlative. ये तीनों डिग्री एडजेक्टिव में काम आती हैं, इतना तो पता होगा आपको, ओके। अब इनमें जैसे गुड, बेटर, सॉरी the लगा दिया मैंने यहाँ पर, बेस्ट होना चाहिए, यस। एक और कर लेते हैं, टॉल, टॉलर, टॉलेस्ट। देखिए ये है सुपरलेटिव, ये है कंपैरेटिव और ये है पॉजिटिव। तो अब इन तीन डिग्रियों में ये द कहां से काम आएगा, मतलब द कैसे यूज होता है। देखिए सुपरलेटिव में ये वाला जो वर्ड मैंने लिखा है इसमें तो द आना ही आना है, ओके, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन कंपैरेटिव के एक केस में द लगता है। बहुत सारे स्टूडेंट मुझसे ये पूछते हैं कि सर द तो कंपैरेटिव में लगता नहीं है, आप कैसे लगाते हैं? मैं बताता हूं आपको। जब हम दो, ध्यान से मेरी बात को सुनना, अगर मेरा लेक्चर आप ध्यान से सुन रहे हैं तो आप नोटबुक जरूर रखिए ताकि आपको उस चीज़ के बारे में जो बारीकियां मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, डेफिनेटली you will learn. जब किसी एक पर्टिकुलर पर्सन का, अ, दो पर्सन्स में से हम एक पर्टिकुलर पर्सन को चूज करते हैं, चूज के केस में हम द लगाते हैं। तो यहाँ पर कंपैरेटिव की निशानियां क्या हुई, तो कंपैरेटिव में लगता है E R E R, E R या आर ई या आर लगता है, और सुपरलेटिव में एस, ई एस टी या एस ई, इस तरह से लगता है। इस बात का आपने खास ख्याल करना है, इसकी निशानियां हैं। तो ऐसे ही गुड, बेटर, बेटर के लास्ट में ई आर है तो ये क्या हुआ, कंपैरेटिव हो गया। तो बेस्ट क्या हुआ, ई एस टी हो गया, जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये क्या हो गया, E S T is the best. तो इस तरह से ये जो चीज़ें होती हैं इसको हम सुपरलेटिव, कंपैरेटिव और पॉजिटिव बोलते हैं। कंपैरेटिव का मतलब होता है दो या दो, दो से ज़्यादा लोगों के बीच में कंपेयर करना। सुपरलेटिव का मतलब होता है एक इंटायर कम्युनिटी से इंटायर चीज़ों के साथ एक पर्टिकुलर पर्सन को कंपेयर करना। तो चलिए हम एक बार एग्जांपल देख लेते हैं। मैं इसको रब कर देता हूँ। Wait a while for, for a sec. Yes, now she is the best math, she is the best in mathematics in this class. अब इन दिस क्लास क्या है, एक क्लास के अंदर 20 बच्चे हो सकते हैं, 30 बच्चे हो सकते हैं, 10 बच्चे हो सकते हैं। It is up to the, uh, the number of the people, number of the students, okay. तो वो उसमें से अगर मान लो 15 बच्चे हैं, 15 में से एक पर्सन ऐसा है जिसको टॉप का मैथ आता है, तो वो क्या हो गया फिर, सुपरलेटिव हो गया, ओके। सदी के महानायक है, सदी के महानायक अमिताभ बच्चन जी, अगर मान लो वो सुपरलेटिव है, वो हैं भी, बॉलीवुड में उनके जैसा कोई सान ही नहीं है, तो he is the best actor in the, in the Bollywood, obviously हम कह सकते हैं बॉलीवुड के अंदर वो सबसे ज़्यादा बेस्ट है। अभी उनकी मूवी है ना Gulabo Sitabo, I think one of the amazing movie, बहुत अच्छी मूवी, आप देखिए उस मूवी को, किस तरह से एक एक्टर, अ, जो एक लीजेंडरी पीपल होते हैं वो किस तरह से अपने, अ, करेक्टर के अंदर घुस के, कुरेद के वो, अ, अपने उन करेक्टर्स के अंदर जान डाल देते हैं।
हालाँकि वो बोरिंग लगेगी आपको मूवी, लेकिन आप देखिए वो किस तरह से एक मतलब एक करेक्टर को अप, चुना गया होगा। तो वो एक तरह से सुपरलेटिव पर्सन है एंटायर बॉलीवुड के अंदर। वर्ल्ड में तो नहीं कह सकते, बट सदी के महानायक वो चुने गए हैं। वर्ल्ड का तो खैर मुझे नहीं पता, but I am telling you in the Bollywood, okay, तो बेस्ट एक्टर हैं, तो वो क्या है, सुपरलेटिव है इन द सेंस ऑफ कि सभी एक्टर्स में से वो सबसे ज़्यादा बेस्ट हैं। I hope ये, ये जो पॉइंट है आपको समझ में आ गया होगा। The name of building, gulf, river, ocean, sea. देखिए name of building, the World Bank building, कोई भी बड़ी बिल्डिंग है जैसे the KC Plaza, the KC Plaza, कुछ भी, ओके, बहुत सारे बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं, उनके नाम के साथ हम क्या लगाते हैं, the. Gulf क्या हो गया, जैसे द गल्फ ऑफ मन्नार। चलो कमेंट के लिए तैयार हो जाओ, जो लोग कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक क्वेश्चन है, आप मुझे बताइए गल्फ ऑफ मन्नार कहाँ पर है? तो वो एक तरह से पानी वाली जो एरिया होता है उसको गल्फ बोलते हैं। रिवर देख लीजिए, जो वर्ल्ड की टॉप की रिवर्स हैं, इंडिया की रिवर्स हैं, उनके नाम के साथ हम द लगाते हैं, जैसे the Ganga, the Ganga, Yamuna, Saraswati, okay, इनके नाम के साथ हम क्या लगाते हैं, द लगाते हैं। अमेज़न, वैसे तो आपको साइट पता है <laughs> लेकिन ये एक रिवर का नाम है ब्राजील में। ओशियन, द इंडियन ओशियन, कोई भी हो गया, अरेबियन ओशियन, ओके, तो कोई भी ओशियन हो गया, उनके नाम के साथ भी हम द लगाते हैं। कोई भी आइलैंड हो गया, जैसे बहुत छोटे छोटे आइलैंड हो गए, जैसे आजकल ना नाइन डैशेज, नाइन डैशेज लाइन बड़ा बहुत ज़्यादा सुर्खियों में, ये कहाँ पर है ये भी आप सर्च करके मुझे बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप एक्टिव हैं तो आप क्वेश्चन का आंसर जरूर देंगे। तो कोई भी आइलैंड है छोटे छोटे, जैसे Andaman, the Andaman Nicobar island, the Lakshadweep, कभी देखना जब आप बोलेंगे ना द अंडमान निकोबार, इंग्लिश में द अंडमान निकोबार लिखा होता है, द लक्षद्वीप लिखा होता है। द रेंजेस ऑफ माउंटेन, जैसे के टू है, माउंट एवरेस्ट है, ये सारे माउंटेन के नाम के साथ द लगता है। द खैंजनजोंगा, खैंजनजोंगा जिनको हम कंचनजंगा बोलते हैं, खैंजनजोंगा, ठीक है, ये कंचनजंगा बोलते हैं बेसिकली, लेकिन एक्चुअल में लिखने में इसको खैंजनजोंगा बोलते हैं। तो यही लैंग्वेज वहाँ पर सिक्किम में जो लोग रहते हैं, सिक्किम स्टेट में, वहाँ पर भी इस तरह से इसको बोला जाता है। ओके, तो चलिए I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा। Next point, states, kingdom, republic and direction. States हो गया, जैसे the United States of America, USA, USSR, Soviet Russian, UK, United Kingdom, UAE, okay. तो ये स्टेट्स हैं, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ज़्यादा स्टेट्स मिला के, तो इनके नाम के साथ भी द यूएसए बोलते हैं, द अमेरिका नहीं बोलते, द इंडिया नहीं बोलते, कभी भी, कभी भी चेक कर लेना, द इंडियन होगा, वो मैं आगे समझाऊंगा, ठीक है। रिपब्लिक हो गया, Republic, the Republic of Congo, the Republic of, uh, India, तो इस तरह से द रिपब्लिक जैसे वर्ड के साथ हम लगाते हैं। कोई भी किंगडम हो, जैसे, अ, दिल्ली, द दिल्ली सल्तनत, सल्तनत के नाम पे द, वैसे तो दिल्ली सिटी के स-, अगर अकॉर्डिंग बोले तो हम द दिल्ली नहीं बोलेंगे, किसी भी बुक में देख लेना, वहाँ पर इसी किसी नाम के साथ नहीं लगता है। तो अगर किसी सल्तनत के बारे में बोल रहे हैं तो हम लगाते हैं द दिल्ली सल्तनत, okay. The kingdom of the, the Ottoman empire, जैसे कोई भी एम्पायर हो, ऑटोमन एम्पायर जानते हो ना, world war, world war first उन्हीं की वजह से हुआ था। पूरी दुनिया का एक ध्रुवीकरण, अ, ध्रुवीकरण के हिसाब से Ottoman, Ottoman empire, the Ottoman empire बोलेंगे। The Khilji, the Khilji dynasty, the Mughal dynasty, इस तरह से इनके नाम के साथ भी हम बोलते हैं, ठीक है ना। Directions, the south, the north, the east, कोई भी, द वेस्ट, कोई भी, कोई भी डायरेक्शन, ईस्ट वेस्ट होता है, साउथ नॉर्थ होता है, मैंने दूसरे हिसाब से लिख दिया, चलो कोई बात नहीं, बस जस्ट भावना ही समझिए, ठीक है ना। क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, ये मत समझिए कि उल्टा पुल्टा लिख दिया, ऐसा कुछ नहीं है, just to understand what I am conveying a message. Next, the name of important, एक minute, yes, the name of important and renewed books, जैसे हॉली बुक्स हो गई, जैसे, uh, the Quran Sharif, the Quran Sharif, okay, या होली कुरान भी कह सकते हो, तो कुरान शरीफ भी कह सकते हो, जैसे the Granth Sahib, okay, the Bible, the Holy Bible, yes. आजकल तो ना इतना बुरा वक्त आ गया है, सब भगवान को याद कर रहे हैं। अ, एक कोट मुझे बड़ा अच्छा लगा, अमिताभ बच्चन जी, अ, अभी हॉस्पिटल में हैं, कोरोना वायरस की वजह से वो पॉजिटिव पाए गए हैं, तो उन्होंने एक बहुत अच्छा, ये, वैसे तो ये सूरत सिटी का एक इनिशिएटिव है, उन्होंने एक बिल बोर्ड होता है ना, बिल बोर्ड जानते हैं क्या होता है? बिल बोर्ड, जैसे सिटी के एंड में एंटर करते हैं ना तो बड़े-बड़े साइन बोर्ड लगे होते हैं। एक तो होता है साइन बोर्ड, एक रोड के किनारे के ऊपर बड़े-बड़े बोर्ड लगे होते हैं, तो उसके ऊपर सूरत गवर्नमेंट ने एक, अ, सूरत की गवर्नमेंट और I mean जो लोकल गवर्नमेंट है, उन्होंने लिखा कि क्या आप जानते हैं कि भगवान मंदिरों में आजकल नहीं पाए जाते, मंदिर मंदिर बंद क्यों हैं? क्योंकि भगवान सफ़ेद कोट के रूप में हॉस्पिटल में विराजमान हैं, क्योंकि वो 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 भगवान कौन है? डॉक्टर्स हैं। ये वही फाइटर्स हैं जो हमें इस महामारी के में हमारी हेल्प कर रहे हैं। तो सोचिए, तो इस तरह का एक you know ये एक जो वर्डिंग है, तो किस तरह से मतलब एक आ, दिल को एक सुकून देने वाली है। वाकई में भगवान हम कहाँ कहाँ मंदिरों में ढूंढते हैं, भगवान तो एक्चुअल में वो लोग हैं जो लोग आपको बचा रहे हैं, अपनी जान के ऊपर खेल कर बचा रहे हैं। अगर उनके मन में ऐसा होता कि वो अगर सेल्फिश होते तो आज वो क्या आपको बचा रहे होते? नहीं, ऐसा नहीं होता। यूनिवर्सल थिंग्स जैसे द सन, द मून, इनके नाम के साथ भी हम लगाते हैं। द स्टार, कोई भी एनी इंसिडेंट, द इक्लिप्स, अभी कुछ दिन पहले इक्लिप्स हुआ था ना ट्वेंटी वन को, ट्वेंटी वन जून को हुआ था, सदी का सबसे बड़ा हुआ था। I think ये तीसरी बार हुआ है, मैंने मैंने अपनी लाइफ में ये तीसरी बार देखा था जो मैंने इस तरह से देखा। ओके, चलिए next, the name of nationality and community. Community तो मैंने बता ही दिया आपको। नेशनैलिटी uh, बताता हूँ, जैसे देखिए इंडिया, कभी भी इंडिया के साथ द नहीं लगता, इस बात का आपने खास ख्याल करना है। लेकिन जब ये एडजेक्टिव बन जाता है उस केस में हम द लगा सकते हैं, जैसे Indian, yes it can be. अब यहां पर क्या है, ये एक इंडियन है, इंडियन मतलब क्या हुआ, इंडिया में रहने वाले लोग is called Indian, absolutely correct. तो जो लोग इंडिया में रहते हैं इज कॉल्ड इंडियन. तो इस तरह से हम जब एडजेक्टिव विशेषता हो जाती है तो उस केस में हम द लगा सकते हैं। गॉट इट? जैसे the American, the Japanese, the Chinese, है ना, तो इस तरह से। Before the proper noun, before the proper noun कोई भी, जैसे जैसे द ब्रिटिशंस, द ब्रिटिशंस, ये भी एक प्रॉपर नाउन है। क्यों? क्योंकि प्रॉपर नाउन इसलिए है क्योंकि ब्रिटिश कहाँ पे है, ब्रिटेन में है ना, तो उसको बोलते हैं, इसको कह सकते हैं। नेशनैलिटी के अकॉर्डिंग भी हम कह सकते हैं। Newspaper and magazines, newspaper and magazines जैसे आ, मेरी नज़र में दो न्यूज़पेपर ऐसे हैं जो टॉप के हैं, मुझे सबसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इनमें से एक पेपर मेरे पास आता है, रेगुलर आता है, जो मैं पढ़ता भी हूँ। सबसे पहला जो पेपर है वो है द हिंदू, जो सभी यूट्यूब में यूट्यूब में पता ही है आपको, सभी भोंपू बजा के बैठे हैं, लेकिन एक्चुअल में ये न्यूज़पेपर बहुत ही अच्छा है। इसकी जो क्वालिटी है ना वो इतनी बढ़िया है कि जो, जो लोग न्यूज़पेपर नहीं भी पढ़ते हैं वो दो महीने के अंदर इतनी टॉप की वो खबरें और इतने टॉप की चीज़ें वो लर्न कर जाएगा। वाकई में मैंने दो महीने क्यों लिखा? वैसे तो अगर आप एक एनालिस्ट बनना चाहते हैं तो आपको एटलीस्ट सिक्स मंथ न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, लेकिन ये जो है ये दो महीने तक अगर आपने जानना है रेगुलर पढ़िए, आपकी इसमें बहुत सारी चीज़ें इंप्रूव होंगी। मैं एक सेशन लेके आऊँगा बहुत जल्दी, वैसे तो मैंने बोल रखा है काफ़ी टाइम का, और ये आऊँगा, लेके आऊँगा। और मेरे पास जो पेपर आता है द इंडियन एक्सप्रेस, ये पेपर मुझे सबसे ज़्यादा, ये सेकंड नंबर पे है जो मेरे पास आता है। वैसे the Hindu is the right choice. इस पेपर में भी बहुत अच्छी चीज़ें आती हैं, लेकिन मैं इसको एनालाइज करूंगा आपके सामने इंडियन एक्सप्रेस बहुत जल्दी। तो ये दोनों पेपर, कोई भी मैगजीन है, चाहे वो फैशन की है, चाहे वो IT से रिलेटेड है, चाहे वो फूड को कोई है, कोई भी है, तो किसी भी मैगजीन के साथ भी हम द लगाते हैं। जैसे द इंडिया टुडे आपने सुना होगा। आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। बिफोर द म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उसके नाम के सामने भी लगता है। जैसे द फ्लूट, फ्लूट क्या होता है? बांसुरी। द पियानो, कोई भी पियानो है उसके नाम के साथ, कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, the flute, piano, the tabla, the guitar और द सरोद, जितने भी नाम है उनके, जो जितने भी ये सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं उनके नाम के साथ हम द लगाते हैं, चाहे कोई भी हो। Next point, the name of political party, historical event, train, ship, aeroplane. देखिए कोई भी, आ, बी, जैसे बीजेपी की पार्टी है उसको बोलते हैं एनडीए, यस द एनडीए। अब एनडीए क्या है? National, the national democratic alliance, okay. और आईएनसी कौन सी, कौन सी पार्टी का नाम है? आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस। ये कौन सी पार्टी है? कांग्रेस की पार्टी है, तो उसकी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है ये, ऑलराइट। तो उसके नाम के साथ हम क्या लगाते हैं? द लगाते हैं। Historical event, the battle of Panipat, the battle of Khanwa, the battle of blah blah blah, कोई भी बैटल, कोई भी हिस्टोरिकल इवेंट जिसमें हिस्टोरिकली बहुत ज़्यादा उसमें यूँ कह सकते हैं कि हम इन्वॉल्वमेंट थी, उसको बोलते हैं। ट्रेन, इंपॉर्टेंट ट्रेन्स, क्या आप बता सकते हैं भारत की, अ, भारत की सबसे ज़्यादा लग्जरी ट्रेन कौन सी है? चलिए कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। इसके अलावा the Deccan Odyssey, the Deccan Odyssey, ठीक है। इसके अलावा the Palace on Wheel, the Palace on Wheel, तो ये भी ट्रेनें हैं, लग्जरी ट्रेनें हैं। पैलेस ऑन व्हील में इंडियंस आर नॉट अलाउड, है ना, कमाल की बात। तो इंडिया की सबसे लग्जरी ट्रेन आपने बतानी है। चलिए नेक्स्ट, एरोप्लेन, कोई भी एरोप्लेन है, जैसे the Air India, Air India बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वैसे तो, एयर इंडिया, तो द एयर इंडिया एक प्लेन का नाम है, जैसे द गो एयर, कोई भी हो, चाहे वर्ल्ड की किसी भी कंपनी हो, एयर, एयर से रिलेटेड हो, वाटरवेज हो चाहे, इसमें वाटरवेज मेंशन नहीं है बट बता देता हूँ, जैसे वाटरवेज है, अब वाटरवेज क्या हुआ, जैसे शिप्स हो गई, यॉटेज हो गई, यॉट्स हो गई, तो ये सारे इनके नाम के साथ भी हम लगा, जैसे, अ, वाटरवेज में जैसे द टाइटेनिक शिप नहीं था, द टाइटेनिक, वैसे तो नहीं बोलते द टाइटेनिक, पर शिप का कोई और नाम भी हो सकता है, तो उसके नाम के साथ, वैसे द टाइटेनिक तो नहीं सुना मैंने, अ, वो एक प्रॉपर नाउन नहीं है, कॉमन नाउन है, तो, अ, इस तरह से किसी भी पर्टिकुलर चीज़ के नाम के साथ हम लगा सकते हैं। When two और more nouns refer to one person, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखिए कैसे। इस सेंटेंस को ध्यान से पढ़िए। कहता है कि दो और दो से ज़्यादा नाउन को एक पर्सन से डिनोट करता हो तो एक ही बार नाउन, अ, द लगाते हैं। जैसे देखिए इस सेंटेंस को पढ़िए, अगर मान लो यहां पर लिखा है द मैनेजर एंड ट्रेजरर, इसका मतलब है is not worth while for working, ठीक है, वर्किंग के लिए वर्थ वाइल नहीं है, मतलब पैसा वसूल नहीं है, वो ऐसे ही है, बस काम चलाऊ से लोग हैं इस तरह से। इसका मतलब क्या है कि जो मैनेजर है और ट्रेजरर है वो एक ही पर्सन है, तो इसका मतलब है वही मैनेजर और वही आपको सैलरी देता है। ट्रेजरर कौन होता है? खजांची। तो इसका मतलब है we are talking about only one person and, uh, this is what, this is is. तो इज का मतलब क्या हुआ, ये सिंगुलर को डिनोट कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि दो नाउन के साथ जब हम द एक ही बार लगाते हैं तो वो सिंगुलर हो जाता है। अगर हम ये बोलें the manager and the treasurer, इसका मतलब ये है कि ये दो पर्सन अलग-अलग हैं, मैनेजर अलग है और ट्रेजरर अलग है। तो आगे फिर क्या लिखा होगा, आर नॉट, मतलब दो लोग हैं ना, तो प्लूरल हो गए ना एंड के बाद, एंड के साथ जुड़ने वाली दो चीजें प्लूरल होती हैं, तो वर्ब अग्रीमेंट क्या हुआ, आर। तो यहां पर क्या है, इज, तो इसका मतलब है ये सिंगुलर पर्सन है और ये प्लूरल पर्सन हुए। इस बात का ख्याल रखना है आपने, क्योंकि यही आपका सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट है। आप मेरा चैप्टर उठा के देखिए, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट, आपको ये चीजें तमाम वहां पर मिलेंगी। चलिए नेक्स्ट, The is used as adverb with comparative. The को हम एडवर्ब के तौर पे कंपैरेटिव में कहते हैं। जैसे देखो, the more she gets the more she demand, जितना आप उसको दोगे तो उतना ही, the more मतलब एक तरह से एडवर्बियल क्लॉज है ये, ठीक है, इस तरह से भी कह सकते हैं। The is use before comparative degree being use selection comparison, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। जब हम दो में से किसी एक पर्सन को हम चूज करते हैं तब हम लगाते हैं। जैसे she is the stronger of two, इसका मतलब है दोनों में से एक तो स्ट्रॉन्गर है। She is the better motivational, uh, sorry, that is the, that is the better motivational book that then this, इस बो-, इस बुक से तो वो वाली मोटिवेशनल बुक बड़ी है। तो इसका मतलब है भी दो में से एक को हम क्या कह रहे हैं, बहुत अच्छी है, है ना, तो बेटर है। तो बेटर के केस में, कंपैरेटिव के केस में सिर्फ एक ही बार लगता है, इस बात का खास ख्याल करना है। कई बार दूसरे ट्रेनर आपको गलत करवा देते हैं, बट बी केयरफुल, आपको पता होना चाहिए कि कंपैरेटिव के केस में जब सिलेक्शन या कंपैरिजन हो, उस केस में दो के बीच में कंपैरिजन के बावजूद जब उसके दो में से किसी एक को हम चूज करते हैं, उस केस में हम द लगाते हैं। Designation, uh, designation the, yes, is used, जैसे the manager, the CEO, the zonal manager, कहते हैं ना हम द जोनल मैनेजर, तो बड़ी बड़ी पोस्टें होती हैं, उनके नाम के साथ हम द लगाते हैं। राइट, चलिए, I hope ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी, बहुत सिंपल है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। The is for, the is used following phrases also, in phrases के साथ भी आप द लगा सकते हैं, जैसे what is the matter, come to the point, he comes to the rescue, he is in the wrong way, spot the, uh, speak to the point, what is the problem, like this. Go to cinema and go to theatre is the is used, कह सकते हैं हम। अगर मान लो आप, आप हर रोज सिनेमा जाते हैं तब आप द नहीं लगाते, लेकिन आप जब, अ, जब आपका प्राइमरी पर्पज है, प्राइमरी पर, इस बात को आप ध्यान से सुनिएगा, अगर आपका प्राइमरी पर्पज है तो उस केस में आप द नहीं लगाते। अगर आप कभी-कभी जा रहे हैं, साल में एक बार, दो बार, दस बार, तो उस केस में हम द लगाते हैं। या कोई लैंडमार्क के तौर पे जब आप बोलते हैं तब भी हम द लगाते हैं। इस बात का आपने खास ख्याल करना है। इसकी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको, अ, नेट के ऊपर भी मिल जाएंगी और बुक्स में भी मिल जाएंगी। Before name of committee, club, foundation, trust, कोई भी कमेटी है, जैसे the lion club, the rotary club, the United Nation foundation है बहुत बड़ी, ठीक है, ट्रस्ट है, कोई भी ट्रस्ट है, द हेल्थ क्लब, कुछ भी, whatever, whatever, uh, the club are, you can use. Letter written to the two or more unmarried sister jointly may be address. जो भी अनमैरिड पर्सन होते हैं उसके हिसाब से, जैसे the Mrs Chawla, uh, the Mrs, the Mrs, miss बोलते हैं ना, मिसेस, ये वो मिसेस वाला नहीं है, मिसेस, तो उसके साथ हम स्पेशलाइज करते हैं। एक तो मिसेस होता है ना एम आर एस, वो नहीं, the Mrs.
सो, ये था आज का lecture about using the. So I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी और ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। ये इतना काफ़ी है ये लर्न करने के लिए। एक इसमें छोटा सा लेक्चर और आएगा जिसमें हम द को यूज़ नहीं करते और किन किन जगहों पर यूज़ नहीं करते हैं, वो आपको नेक्स्ट सेशन इसका पार्ट फोर मिलेगा। आप गाइस छोटे छोटे सेशन में मैं बना रहा हूँ ना, वो सारे ही इंपॉर्टेंट है। आप देखिए चाहे वो दस मिनट का है चाहे वो पंद्रह मिनट का है, it is up to you. अगर आप गवर्नमेंट सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आप छोटी छोटी चीज़ों को देखिए, हैंड रिटन नोट्स हों चाहे कैसे भी हों, मतलब ये है ये कभी नहीं होना चाहिए कि हम नोट्स हैंड रिटन नोट्स से कर रहे हैं। अरे आप पढ़िए, आपको जहाँ से जो चीज़ें अच्छी मिलती हैं आप लर्न करिए। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप मैं आज का सेशन का एंड करता हूँ। Thank you for watching this video. Stay happy, stay safe. जय हिंद, जय Bharat. Stay tuned, bye bye.